और एक बार फिर से रुख करेंगे हमारे संवाददाता ज्ञानेंद्र का, जो कि हमारे साथ लाइव जुड़ गए हैं, उनका यहाँ पर रुख कर लेते हैं। ज्ञानेंद्र, चारधाम यात्रा को लेकर डिस्प्यूट विवाद जो है वो चल रहा है हाईकोर्ट और सरकार के बीच, लेकिन अब सुप्रीम कोर्ट तक भी मामला पहुँच चुका है और अभी ताजा अपडेट मिल रहा है कि जहाँ पर साढ़े चार बजे मंथन है, तो इस मंथन में क्या कुछ रहने वाला है?
देखिए, नई सरकार की मंशा है कि चारधाम यात्रा की शुरुआत की जाए और ऐसे में जिस तरीके जो अड़ंगे हैं हाईकोर्ट की तरफ से लगाए गए हैं, साफ तौर पे हाईकोर्ट ने जो बात कही थी कि जो तैयारियाँ हैं सरकार की वो इतनी नहीं है कि उसमें कोविड काल में चारधाम यात्रा की शुरुआत कर दी जाए, क्योंकि कुंभ के दौरान ये बात कहना है हाईकोर्ट का कि वो चीज़ें देखने को मिली थी कि कितनी संख्या में श्रद्धालु कोरोना पॉजिटिव हुए थे और ऐसे में जो तैयारी है वो इतनी नहीं है कि वो चारधाम यात्रा को इजाज़त दे।
जी
और जिस तरीके से सर, सर हाई कोर्ट ने इस पर रोक लगाया, उसके बाद सरकार इस मसले को लेके सुप्रीम कोर्ट पहुँची और जिस तरीके से अब चारधाम यात्रा को लेके सरकार हर कोशिश संभव कर रही है कि इस यात्रा को संचालित किया जाए, क्योंकि जिस तरीके से कई व्यवसाय जो हैं इस यात्रा से जुड़े हैं और ऐसे में कोरोना महामारी के कारण जिस तरीके से काफ़ी समय से जो व्यवसाय है वो ठप पड़ा हुआ है, चाहे होटल व्यवसाय हो, रेस्टोरेंट व्यवसाय हो, कई तरह से जो संचालन है इससे जो लोग जुड़े हुए हैं इस पर उनका जीविका निर्भर होता है और काफ़ी समय से ये व्यवसाय चल नहीं पा रहा है।
जी
तो सरकार की कोशिश है कि चारधाम यात्रा की शुरुआत कराई जाए, क्योंकि काफ़ी जो लोग हैं लाखों की संख्या में जो इससे जुड़े हैं उनकी जीविका जुड़ी हुई है। और यही वजह है कि आज पुनः एक बार फिर मुख्यमंत्री, जो नए मुख्यमंत्री हैं pushkar singh dhami, वो अधिकारियों के साथ सचिवालय में इसको लेकर समीक्षा बैठक करने वाले हैं। और क्या कुछ इसमें कमियां
जाहिर तौर पर ज्ञानेंद्र, जिस तरह से हाईकोर्ट की तरफ से ये बात कही गई है, इस बात पर जो जो यहाँ पर चिंता जाहिर की गई है, कोरोना काल में अगर चारधाम यात्रा शुरुआत की शुरुआत होती है तो कहीं ना कहीं चुनौती जो है वो सरकार के सामने खड़ी होगी और उसके लिए भी एक आधार यहाँ पर रखा गया है कि जो व्यवस्था होनी चाहिए, चाहे वो स्वास्थ्य व्यवस्था को लेकर हो, तो ये तमाम ऐसी जो पॉइंट्स हैं वो हाईकोर्ट की तरफ से रखे गए हैं। हालाँकि सरकार आजीविका का यहाँ पर बात कर रही है और उसी को आधार बना रही है, ऐसे में उनका पॉइंट भी ठीक है, लेकिन जो खतरा है, जो चिंता है, वो भी हाईकोर्ट की गलत नहीं। ज्ञानेंद्र।
और देखिए, हाई कोर्ट की तरफ से ये बात कही गई थी जो, जो सरकार के अधिकारियों ने जो तैयारियों को लेके जो रिपोर्ट सौंपी वो कहीं ना कहीं इतने, इतन, इतनी बेहतर नहीं है जितना कि कोविड काल में जो नियम कानून लागू होने चाहिए, जो तैयारी होनी चाहिए। साफ तौर पे हाई कोर्ट ने ये बात कही कि वो लाइव दर्शन के लिए इजाज़त दे रहे हैं, अगर सरकार चाहती है तो चारों धामों के लाइव दर्शन श्रद्धालुओं को करा सकती है, लेकिन यात्रा शुरू करने पर उनकी मत नहीं है, इसलिए उन, उनकी हाई कोर्ट की तरफ से इस पर रोक लगाई गई। दूसरी तरफ से तैयारियों को लेकर ये बात कही गई कि इसको गंभीरता से सरकार नहीं ले रही है, उनके अधिकारी गंभीरता से नहीं ले रहे हैं। और ऐसे में एकाएक जो नेतृत्व परिवर्तन है राज्य के अंदर देखने को मिला, जो नए मुखिया हैं उस बात को लेकर गंभीर हैं कि जो चारधाम यात्रा है उसका संचालन कराया जाए।
हम्म।
और वो बार बार ये बात कहते हुए भी नजर आ रहे हैं कि उस।
जाहिर तौर पर, और ऐसे में देखना होगा कि सुप्रीम कोर्ट से राहत यहाँ मिलती है या नहीं, या और आज साढ़े चार बजे जो बैठक होने जा रही है उसमें क्या मंथन रहता है, उस पर आप नजर बनाए रखिए। ज्ञानेंद्र, फिलहाल बहुत बहुत शुक्रिया जुड़ने के लिए, जानकारी देने के लिए। तो चारधाम यात्रा को लेकर जो हाईकोर्ट के साथ डिस्प्यूट सरकार का है, अब सुप्रीम कोर्ट रुक कर गया है। हालाँकि सुप्रीम कोर्ट से क्या राहत मिलती है ये देखना रहेगा, लेकिन उससे पहले ये मंथन, इस पर सबकी निगाहें टिकी हैं। आगे बढ़ेंगे, देहरादून से बड़ी खबर का रुख कर लेते हैं, जहां पर सीएम पुष्कर सिंह धामी शहीद शौर्य स्थल पहुंचे हैं। तो सीएम ने शहीदों को श्रद्धांजलि दी। सैनिक कल्याण मंत्री गणेश जोशी भी उनके साथ मौजूद रहे। तो सीएम ने वृक्षारोपण किया। तो कैंट बोर्ड के लोगों ने सीएम के सामने हाउस टैक्स माफ करने का प्रस्ताव रखा है। ये जो परेशानियां थी, ये जो मांग लंबे वक्त से चली आ रही थी, वो सीएम के सामने यहां पर रखी गई है। तो देहरादून से बड़ी खबर, सीएम पुष्कर सिंह धामी देहरादून पहुंचे, जहां पर सीएम ने शहीदों को श्रद्धांजलि दी है। तो वृक्षारोपण भी यहां पर करते नजर आए, इनकी तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं। तो ये शहीद शौर्य स्थल की तस्वीरें, जहां पर किस तरह से पुष्कर धामी वृक्षारोपण करते नजर आए और वहां मौजूद लोगों से मुखातिब भी हुए। तो पुष्कर सिंह धामी शहीद शौर्य स्थल पहुंचे थे, जहां उन्होंने शहीदों को श्रद्धांजलि दी। इसकी तस्वीरें आपको लगातार Network10 पर हम दिखा रहे हैं। तो इस दौरान सीएम के सामने हाउस टैक्स माफ करने का प्रस्ताव भी वहां मौजूद लोगों की तरफ से रखा गया। ये उस दौरान की तस्वीरें, जहां पर तमाम अधिकारियों से जानकारी जुटाते हुए पुष्कर धामी।